हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल ट्रेंडिंग ट्रेंड पर स्वागत है। आज हम जो Vizag सेंटर है, 6 जनवरी का जो हुआ था एग्ज़ाम, एक भाई ने हमको अपने एग्ज़ाम के बारे में हमको बताया है, उनका एग्ज़ाम कैसे रहे। चलो आज इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करके पूरा फुल वीडियो देखो, क्या क्या हुआ उनके साथ वही बताया है, और एग्ज़ाम में कितना मार्क आते हैं और कौन कौन सी चैप्टर से क्या क्या क्वेश्चन आते हैं वही बताया है। चलो शुरू करते हैं। उन्होंने हम, हम हमने उनको बोला कि आपका सेंटर कौन था, उनका जो विशाखापट्टनम Vizag में हुआ था, और उनका रिटन क्वालिफाई हो गया क्या उनको बोला। उन्होंने बोला यस ब्रो, उनका रिटन क्वालिफाई हो गया। और पीएफटी के बारे में बोला था, और bro I am from Telugu background, उन्होंने तेलुगु बैकग्राउंड है इसलिए उनको हिंदी ठीक से समझ में नहीं आया है, और इसलिए मैं उनको इंग्लिश में पूछा। How many question from math, math से कितना क्वेश्चन आया था। उन्होंने बोला कि bro it's totally depends on arithmetic and reasoning bro, if you can perfect in this you easily qualify. आप यदि अरिथमेटिक एंड रीजनिंग से एक्सपर्ट हो, आपका रीजनिंग अच्छा हो एंड मैथ आपका अच्छा होता है, तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाओ कि आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएंगे। और उन्होंने बोला कि मैथ से मैक्सिमम क्वेश्चन आते हैं, मतलब मान के चलो कि 45 से लेकर 50 या 52, 53 ऐसे क्वेश्चन आते हैं मैथ से। उनको बोला कि which type of question from English, English से कौन सी क्वेश्चन आया था। उन्होंने बोला कि एक्टिव वॉइस से दो क्वेश्चन, मतलब एक्टिव पैसिव से दो क्वेश्चन, डायरेक्ट इनडायरेक्ट से दो क्वेश्चन, फ्रेज से दो क्वेश्चन, मीनिंग से दो क्वेश्चन, ऐसे इंग्लिश में टेन आया था, टेन क्वेश्चन आते हैं। ज़्यादा हार्ड नहीं आते हैं इंग्लिश में, पूरा इजी लेवल का ही आते हैं। और जीके के लिए बोला कि जीके से एक दो क्वेश्चन आए थे। मैंने बोला कि आपका कुछ क्वेश्चन याद है तो बताओ। उन्होंने बोला कि Deodhar trophy belongs to which game, ये जो ट्रॉफी वाले जो गेम से रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। कि तो क्वेश्चन ओनली फाइनल, ये जो जीके की एक क्वेश्चन उनका याद है। और, और मैंने बोला कि साइंस से कुछ क्वेश्चन याद है तो बताओ। उन्होंने बोला कि साइंस से मोस्टली दो तीन क्वेश्चन आया था। स्पीक उन्होंने बोला कि केमिस्ट्री से दो, दो और तीन क्वेश्चन आया था एंड फिजिक्स से दो तीन क्वेश्चन आया था। और उन्होंने बोला कि bro if it's possible I will speak with you today afternoon. जो उन्होंने बोला कि आपकी जो वीडियो जो दिखाकर उन्होंने बहुत उनको मदद मिला है एग्ज़ाम के लिए। सो मैं आपको बोलती हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल पर विजिट करके मैथ की वीडियो देख लो, वही आपका एग्ज़ाम की काम में आएगा। और thank you, good day to all.